हम मांग लेके इसलिए आए हैं क्योंकि हम धरना दे रहे हैं सत्ताईस दिसंबर से। बीच में डेलीगेशन में बोला गया था कि ना आपकी सुनवाई होगी, इसके इसलिए आपको धरना स्थगित करना पड़ेगा। ठीक है, हमने सात तारीख तक स्थगित करा, फिर सात तारीख बाद कोई सुनवाई नहीं हुई तो हमने तेरह जनवरी से धरना प्रारंभ किया और अब तक हमें एक महीने के करीब लगातार हो चुके हैं। इसमें हमारे अनशन पे भी बैठे थे, क्रमिक अनशन पे भी बैठे थे, लेकिन हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई, ना डेलीगेशन आया ना कोई आया। अब हमें केवल किरोड़ी लाल बाबा से ही उम्मीद है क्योंकि उन्होंने युवाओं का भरपूर साथ दिया है और हमें लगता है कि यही हमारा निहाल करेंगे या हमें बहाल करेंगे। इसलिए अब हमारे पास आखिरी होप है, हम यहीं बैठकर उनसे गुहार लगाएंगे, चाहे अब हमें कितने भी अनिश्चित काल तक हम यहाँ पर बैठे हैं, बाबा जी को आना पड़ेगा।
हमारी युवाओं की आखिरी आस जो है बाबा किरोड़ी लाल जी हैं, तो किरोड़ी लाल जी के दर पे बैठे हैं तो और यहाँ से कुछ ना कुछ ज़रूर लेकर जाएंगे, ये हमारा विश्वास है। क्योंकि बाबा ने आज आज तक मैंने सुना है कि जितने भी धरने हुए उन धरनों को बाबा ने एक मतलब अपने अंजाम तक पहुँचाया है। तो आज मैं इसी उम्मीद से अपनी बहनों के साथ बाबा के दर पे आई हूँ कि हमारा जो एक सवा महीने से जो हमारा आंदोलन चल रहा है Yuva Mitro का शहीद स्मारक पे, तो हमारा बाबा ही है जो हमारी आखिरी आस है और बाबा हमारे बहाली का जो ऑर्डर निकलवाएंगे, ये इसी उम्मीद के साथ मैं यहाँ पे बैठी हूँ।
मेरा तो यही कहना है कि बाबा ही करेगा न्याय, हम तो बाबा पे विश्वास कर लिया, अब, अब बाबा को छोड़ के हम कहीं नहीं जाएंगे, बाबा ही करेगा जो करेगा अब हमारा। और बाबा के गेट के आप देख सकते हो, गेट के बाहर नहीं बैठी हूँ मैं तो यहाँ पे, और भगवान राम की तस्वीर लेके आई हूँ साथ के अंदर। बा-, बाबा को मैंने तो हनुमान जी बना दिया, जैसे एक राम, राम भगवान को नैया पे उतारे थे ना, ले जाके सीता माता को लेके आए थे, वैसे ही हम महिलाओं का है ना वो, उम, करेंगे, हमको न्याय दिलवाएंगे, हमारा रोजगार हमको वापस दिलवाएंगे, हमारे बच्चों को रोजी रोटी दिलवाएंगे, उनका जीवन भर का रोजी रोटी का जुगाड़ करवाएंगे उनका। हम गांव की गड्ढे की महिलाएं हैं, आज यहाँ पे बैठी हुई है, बाबा से मिलने का मौका मिल रहा है तो, और बाबा हमारी सुनेगा और करेगा बाबा, कैसे नहीं करेगा बाबा, बाबा को हम पकड़ के बैठ जाएंगे, करेगा बाबा हमारी।
यही उम्मीद लेके आए बाबा के पास में कि बाबा हमें बहाल करवाएंगे, क्योंकि हारे का सहारा यही है बाबा हमारा। और हम इतने rajiv gandhi yuva mitra में एक भाई को तो हमें खो दिया, दो तीन भाई हमारे वो माइंड से भी डिस्टर्ब हो गए, कितनी बहनें बीमार हो रही है, इतने बच्चे बीमार हो रहे हैं, लेकिन अभी तक किसी ने नहीं सुना। और बाबा से हमने गुहार लगाई कि बाबा हमसे मिलने आएंगे, वो नहीं आए, इसलिए हम उनके शरण में आ गए। जब तक न्याय नहीं मिलेगा, जब तक हम बहाल नहीं होंगे, तब तक यहाँ बाबा के शरण में ही पड़े रहेंगे, इनके घर के बाहर ही, यहाँ से जाएंगे नहीं जब तक हमें बहाल नहीं होंगे तब तक।
जैसे मतलब बाबा वो न, मतलब केवट नाव को पार लगाता है, वैसे बाबा हमारी नाव को भी पार लगाएंगे। और हमारा आखिरी आसरा यही है। और जब तक हमें मतलब बाबा न्याय नहीं दिलाएंगे तब तक हम भूखे प्यासे जैसे भी रहेंगे यहीं रहेंगे, चाहे हम मरे तो सही या जिए तो सही, उन्हीं के दर पे रहेंगे।